Hello everyone, welcome back to my channel Indian food Ayodhya. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं मूंग दाल की बहुत ही स्वादिष्ट kachori. तो इसके लिए मूंग दाल को हमने भिगो दिया है और अब हम इसे पीस लेंगे। तो देखिए, हमने बिल्कुल दरदरा सा इसे पीसा है। अब इसके लिए डो लगा लेते हैं। तो हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स गेहूं के आटे से, जो बहुत ही हेल्दी भी होगा और टेस्टी भी बनेगा। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे अजवाइन, एक चम्मच हमने डाल दिया है। और अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इसे मिक्स करेंगे। और मोयन के लिए हमने ले लिया है यहाँ पर देसी घी। फ्रेंड्स, आप रिफाइंड ऑयल भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन घी डालने से बहुत ही हेल्दी kachori बनकर तैयार होती है और बहुत लंबे समय तक फ्रेश भी रहती है, जल्दी से ख़राब भी नहीं होती है। तो अब हम घी डालकर इसमें मोयन लगाएंगे। इस तरीके से आप मसलिए, हाथों से लड्डू बनाकर देखिए, अच्छे से बंध जाए, बस समझिए बहुत ही अच्छे से मोयन लगा हुआ है। अब थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर बिल्कुल सॉफ्ट आटा गूंथ कर हम रख देंगे इसे 10 मिनट के लिए। जब तक कि ये सेट होगा उतनी देर में हम दाल की स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो तेल गरम करेंगे और उसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा, एक चुटकी हींग और हम डाल देंगे इसमें कुटी हुई धनिया। तो ये साबुत धनिया है, हमने इसे दरदरा सा कूट लिया है। और अब यहाँ पे हमें सौंफ डाल देना है। तो एक चम्मच हमने डाल दिया है सौंफ और एक से दो चम्मच के लगभग हमने डाल दिया इसमें काली मिर्च। और काली मिर्च हमने थोड़ा ज़्यादा डाला है, इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो काली मिर्च ज़रूर डालिएगा, काली मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इसमें। और सारी चीज़ों को हम धीमी आंच पर थोड़ा सा भून लेंगे, हल्का सा इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। मसाले में हमने डाल दिया है यहाँ पर हल्दी पाउडर और अब चार चम्मच डाल देंगे इसमें बेसन। और बेसन डालकर थोड़ा सा भून लेंगे, धीमी आंच पर ही इसकी भुनाई करेंगे। हल्का सा बेसन का कलर चेंज हो जाएगा और बढ़िया सी इसमें से खुशबू आने लगेगी, तब तक हम इसे भून लेंगे। बहुत ही टेस्टी स्टफिंग बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स, इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और फिर हमने डाल दिया है यहाँ पर लाल मिर्ची। तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो हमने छोटा-छोटा सा तोड़कर इसी में डाल दिया है, बहुत अच्छे से पक जाएगी। तो बेसन बहुत अच्छे से फ्रेंड्स भून गया है। अब हमें इसमें डाल देना है ये जो दाल हमने पिसा हुआ था दरदरी सी, और इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, बहुत ही जल्दी भून कर तैयार हो जाता है और बहुत ही जल्दी पक भी जाती है दाल। और ये बहुत जल्दी भून फूलती भी है। जब हम इसे पानी में भिगोते हैं तो तीन चार घंटे के अंदर फूल जाती है और भूनते समय भी सिर्फ तीन चार मिनट के अंदर ही ये अच्छे से पक जाती है और भुरभुरी सी हो जाती है। अगर हम उड़द दाल की बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है स्टफिंग बनाने में। अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे दाल में थोड़ा सा। फिर हमने डाल दिया है यहाँ पे चाट मसाला, आप अमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो सिर्फ एक से दो चुटकी हमने डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है कि जिससे कि इसका फ्लेवर ज़्यादा आए, हल्का सा इसका फ्लेवर रहेगा जो खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। अब इसे हम खाली करके रख देते हैं जिससे कि दाल ठंडी हो जाए, तब हम कचौड़ियाँ बनाना स्टार्ट करेंगे। पूरी तरह से दाल को ठंडा कर लेना है, तभी हम बनाएंगे।
दाल ठंडी हो गई है और यहाँ पे आप आटा देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है और नमक भी गल गया है पूरा अच्छे से। अब छोटी-छोटी सी लोइयाँ लेंगे, जितनी बड़ी की कचौड़ियाँ आपको बनानी हो उसी हिसाब से आप इसमें से लोई ले सकते हैं। और इस तरीके से हाथों से फैलाकर और बीच में स्टफिंग डालिए। और गेहूं के आटे से फ्रेंड्स बहुत ही हेल्दी kachori बनती है और टेस्टी भी है और इसमें मूंग दाल भी है। तो आप ज़रूर इस तरीके से बनाइएगा, बहुत पसंद आएगी आपको। और ये देखिए बस इस तरीके से हाथों से हम इसे दबा देंगे और हाथों से ही इसे प्रेस करेंगे, बिल्कुल पतली पतली सी कर देंगे। ये देखिए जितनी पतली आप बनाएंगे उतनी ही बढ़िया बनेगी और फूलेगी भी। बीच में इस तरीके से दबा देंगे तो बाद में ये फूलने के बाद खुलेगी भी नहीं तेल में। और अब इसी तरीके से हम और भी कचौड़ियाँ बना लेंगे। तो साथ में हम फ्राई भी करते रहेंगे और कचौड़ियाँ बनाते भी रहेंगे, जिससे कि हमारा ज़्यादा टाइम मतलब वेस्ट नहीं होगा। एक साथ ही दोनों काम हम करते रहेंगे। तो पहले हमने चार कचौड़ियाँ बना ली हैं, जिससे कि एक बार में चार कचौड़ियाँ फ्राई होगी। जितनी देर में ये फ्राई होगी उतनी देर में हम फिर से कचौड़ियाँ बना लेंगे दूसरे बैच के लिए। तो तेल गरम करेंगे और बिल्कुल कम आंच में हम इसे डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल गरम नहीं होना चाहिए। मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए बस हल्का हल्का सा बबल्स आ रहा है। और थोड़ी देर तक इसी तरीके से इसमें तेल में रहने देंगे। जब एक साइड में हल्का सा पक जाएगा तभी हमें इसे पलट देना है, उससे पहले हम इसे नहीं पलटेंगे। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि किस तरीके से ये फूलने भी लगी है। तो एक साइड में हल्का सा पक गया है, अब हम इसे पलट देते हैं। और इसी तरीके से उलट पलट कर धीमी आंच में ही हम कचौड़ियों को सेकेंगे। हमने बिल्कुल भी आंच को तेज़ नहीं किया था। हाँ, लेकिन जब कचौड़ियों को तेल से बाहर निकालेंगे तब आंच को तेज़ कर देंगे, जिससे कि ज़्यादा ऑयली kachori नहीं बनेगी। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, अगर हम कचौड़ियों को तेल से निकालते समय आंच को तेज़ कर लेते हैं तो बिल्कुल भी ऑयली रेसिपी हमारी नहीं बनती है, जो कि हम तेल में तलते हैं। ये बिल्कुल सीक्रेट तरीका है जो मैं आपको बता रही हूँ। अगर आप कोई भी नाश्ता बनाते हैं या फिर कुछ भी बनाते हैं तो पहले धीमी आंच पर बनाइए और तेल से अगर बाहर आपको निकालना है तो आप आंच को तेज़ कर दीजिए। बिल्कुल सूखी सूखी सी कचौड़ियाँ हमारी बनकर तैयार होंगी। अभी मैं आपको पास से भी दिखाऊंगी। अभी तो ये गर्म है, जब ठंडी होगी तब मैं आपको दिखाऊंगी कि बिल्कुल भी तेल आपको नज़र नहीं आएगा कचौरियों के ऊपर। अभी से ही आप देख सकते हैं कितनी सूखी सी लग रही है। मैं आपको बिल्कुल पास से दिखाऊंगी, ये देखिए, और कितनी ज़बरदस्त बनी है, इतनी ज़्यादा क्रिस्पी है अभी। अगर आप गरम-गरम खाएंगे तो कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इसे गेहूं के आटे से बनाया है फ्रेंड्स, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। और ये देखिए हमने दूसरा बैच भी इसी तरीके से फ्राई कर लिया है धीमी आंच में ही। और ये वाली किस तरीके से फूली हुई है मैं आपको पास से भी दिखाती हूँ किस तरीके से ये फूली फूली सी कचौरियाँ फ्रेंड्स बनी है। एक बार ज़रूर आप ट्राई करिएगा मेरी तर, मेरे तरीके से।
वैसे तो सब लोग बना लेते हैं, कोई इसमें नई बात नहीं है कचौरियों में, लेकिन छोटी सी कोई कोई ट्रिक होती है जिससे कि ये रेसिपी और भी बेहतर बनाई जा सकती है। अगर आपको मेरी ट्रिक ज़रा सा भी पसंद आएगी तो फिर ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, तेल से निकालने के बाद बिल्कुल भी ये ऑयली नहीं रहेगी। अब आप देख सकते हैं अभी पूरी तरह से ठंडी नहीं हुई है, बिल्कुल इसमें तेल नहीं नज़र आ रहा है। और मैं तोड़ तोड़ के भी आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स कितनी ज़्यादा अच्छी बनी है और बिल्कुल पतली पतली सी बनी है, बिल्कुल मोटी कचौड़ियाँ हमने नहीं बनाया है। ये देखिए किस तरीके से दोनों लेयर अलग हो जा रहे हैं और कितनी अंदर से सॉफ्ट है, ऊपर वाली लेयर बहुत ही क्रिस्पी है। तो एक बार फ्रेंड्स आप भी ज़रूर ट्राई करिए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी यह रेसिपी कैसी लगी। ज़रा सा भी आपको इसमें कुछ भी इंफॉर्मेटिव लगता है कि आपको ये तरीका करना चाहिए, अपनाना चाहिए, तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको इसमें से क्या अच्छा लगा मेरे वीडियो में। और इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। मेरी मेहनत के लिए एक लाइक और एक कमेंट तो ज़रूर बनता है फ्रेंड्स, ज़रूर करिएगा। मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का और आपकी लाइक का। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. जय माता दी फ्रेंड्स।